नमस्कार दोस्तों, श्री राधे। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Jyotish Panchang. मैं अंशुल त्रिपाठी, आपका ज्योतिषविद एवं वास्तुशास्त्री। मित्रों, नवरात्र का जो पहला दिन होता है माता शैलपुत्री को समर्पित होता है। देवियों के 9 रूपों का अपना अलग अलग महत्व है। आज हम लोग माता शैलपुत्री अर्थात प्रथम देवी की चर्चा करेंगे। इनको कौन सा भोग लगाना पसंद है, इनके क्या और उपासना करने से, कौन से मंत्र का जाप करने से क्या लाभ होता है, इसकी संपूर्ण चर्चा हम करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले हम आपसे बात कर लें, माता शैलपुत्री शैलपुत्री होने के कारण अर्थात हिमालय पुत्री होने के नाते इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दक्ष प्रजापति की पहले जो कन्या थी सती, वही बाद में हिमालय के यहाँ जन्म लेती हैं और वही शैलपुत्री के नाम से जानी जाती हैं। इस कहानी के बारे में आप लोगों ने खूब सुना होगा। हम बात करेंगे नवरात्र की गूढ़ बात पे, अर्थात नवरात्रि। ये 9 जो रात्रियां होती हैं, रात्रि का मतलब होता है, जैसे आपने पहले से भी सुना होगा कि तंत्र की उपासना, शक्ति की उपासना दिन में नहीं होती थी, रात्रि में होती थी। और जो ये रात्रि में उपासना होती थी, इसी से शक्ति प्राप्त की जाती थी। माता शैलपुत्री के आसन की अगर बात की जाए तो वृषभ है, बैल है। कुछ जगह कहा जाता है कि नंदी बैल पे माता सवारी करती थी। हाथ में, दाहिने हाथ में त्रिशूल है, बाएं हाथ में पुष्प है। ये जो प्रतीक है अपने आप में सूचनाएं देते हैं। नंदी बैल वृष राशि काल पुरुष की कुंडली में ज्योतिष के अनुसार धन और परिवार की राशि कही जाती है। तो जो जातक माता शैलपुत्री की उपासना करते हैं उनके घर में वाहन, वाहन मतलब चार, फोर व्हीलर, टू व्हीलर नहीं, फोर व्हीलर, क्योंकि आसन ही माता का चार पैरों वाला है। साथ में परिवार और धन, इसकी भी वृद्धि की सूचना द्वितीय घर की राशि वृष राशि प्रदान करती है। हाथ में त्रिशूल है। त्रिशूल जो तीन शब्द का प्रयोग हुआ है, ये तीनों आपके अंदर के जो विकार हैं, वायु, पित्त और कफ, इनका शमन करने की सूचना प्रदान करती है।
माता शैलपुत्री की उपासना करने से मूलाधार चक्र जागृत होता है। ये जो 9 रात्रियां हैं अर्थात 9 देवियां हैं, आपके एक एक चक्र पे वास करते हैं। मूलाधार चक्र अर्थात कमर के नीचे होने वाले जितने रोग होते हैं सबका गवर्न, सबको प्रभावित करता है मूलाधार चक्र। जब माता शैलपुत्री की उपासना आप करते हैं तो कमर के नीचे की जितनी बीमारियां हैं वो धीरे धीरे समाप्त हो जाती हैं। घर में धन आया, परिवार आया, वाहन आया, बीमारियों का शमन हुआ। इस दिन अगर माता की उपासना विधि विधान पूर्वक की जाती है तो कहा जाता है कि कुंडली में अगर चंद्रमा खराब है तो चंद्रमा स्वस्थ होता है, अच्छा होता है। चंद्रमा क्या है? चंद्रमा मन का मालिक है। चंद्रमा के पास धन है, परिवार है, स्त्री है, सब कुछ है। और जब आपकी कुंडली में चंद्रमा प्रसन्न होते हैं तो आपका मन अच्छा होता है और मन स्वस्थ और खुश होता है। अब सोचिए, अगर आपका मन खुश होगा तो जीवन में जरूर आपके सब कुछ अच्छा होगा, क्योंकि थोड़ी सी भी समस्या से मन उदास होता है। इसका मतलब माता शैलपुत्री की उपासना अगर विधि विधान पूर्वक की जाए तो जातक के जीवन में मानसिक, शारीरिक, पारिवारिक, सामाजिक हर तरह से प्रतिष्ठा का विकास होगा। ज्ञान और योग के लिए मूलाधार चक्र का जागृत होना अति आवश्यक है, क्योंकि ऊर्जा का पहला प्रभाव वहीं से शुरू होता है। आदमी पशु से मनुष्य की तरफ आगे बढ़ता है, मनुष्यत्व गुण की तरफ आगे बढ़ता है जब उसका मूलाधार चक्र पावरफुल होता है। माता शैलपुत्री की उपासना के अनेक लाभ हैं, जितने कहे जाएं उतने भी कम। मित्रों, एक एक चक्र पे एक एक देवियों का वास बताया गया है और इन नवरात्रियों में क्रमशः एक एक चक्रों को जागृत करने की यह अद्भुत व्यवस्था हमारे ऋषियों के द्वारा बताई गई है। ये एक तार्किक और आध्यात्मिक आधार रहा प्रथम दिन माता शैलपुत्री के लिए। अब हम बात करेंगे क्या भोग लगाया जाए। माता श्वेत चीजों से बड़ी प्रसन्न होती हैं, इसीलिए चंद्रमा के परिप्रेक्ष्य में इसे अच्छा माना गया है।
सफ़ेद खीर, मिश्री, माखन, दूध से बनी हुई चीज़ें अगर माता को भोग लगाई जाएं अति उत्तम होगा। माता इससे प्रसन्न होंगी। रात्रि में आपको माता के मंत्र का जाप करना है। वैसे तो नवरात्रि में किसी भी मंत्र का जाप किया जाए तो वह मंत्र सिद्ध होने की अपने आप में एक गारंटी है। मंत्र के संबंध में अगर बात की जाए माता के, या देवी सर्वभूतेषु शैलपुत्री रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र का जाप माता शैलपुत्री के आप करके कुछ भी प्राप्त कर सकते हैं, अपने मूलाधार चक्र को जागृत कर सकते हैं। यह दिन कहा जाए एक अर्थों में गोल्डन दिन माना जाता है। इसी दिन नवरात्र का प्रारंभ होता है। इसी दिन कलश को स्थापित करके आप अपने घर में सहस्त्र देवी देवताओं को आमंत्रित करते हैं और आपकी उपासना में सभी देवी देवताओं के वास की ताकत आप में सन्निहित होती है। इसीलिए नवरात्र में घर में लहसुन प्याज या वो सारी तामसिक चीजें मना कर दी जाती हैं, क्योंकि आपके घर में शक्तियों का वास चल रहा है, जिससे आपके घर में वृद्धि और विकास के साथ साथ नकारात्मक ऊर्जाओं का निषेध होगा। मित्रों, आपको कुंडली दिखानी हो या अपने वास्तु के बारे में जानना हो तो दिए नंबर पर फोन करके आप हमसे बात कर सकते हैं। इसी तरह से 9 देवियों और 9 दिन के लिए हम आपको अच्छी जानकारी प्रदान करते रहेंगे। धन्यवाद। श्री राधे।
उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करना ना भूलें। ज्योतिष और पंचांग से जुड़ी जानकारी हम आपके लिए लाते रहेंगे, तो आपके अपने YouTube channel Jyotish Panchang को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे।